मेयर शैली ओबरॉय मेरे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। ये चुनाव नहीं हो पाया मैम, ये क्यों हुआ और आपको क्या लगता है? क्योंकि एलजी साहब तो ये कह रहे हैं कि जो एक सिस्टम बना हुआ है उसी सिस्टम के तहत काम होना था। जब मुख्यमंत्री नहीं है, मुख्यमंत्री का रिकमेंडेशन नहीं है, तो आप लोग हंगामा क्यों कर रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, जब भी नया फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है, डीएमसी एक्ट में लिखा हुआ है कि जो अप्रैल का पहला हाउस होगा वो मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव होगा। उसी एक्ट का पालन करते हुए मैंने 26 तारीख दी कि 26 को मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव होगा। म्युनिसिपल सेक्रेटरी द्वारा ये फाइल मूव कर दी गई डायरेक्ट अधिकारियों के पास से होते हुए एलजी साहब से। सबसे पहले इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास जो है वो फाइल नहीं पहुंची, हमारे UD मंत्री सौरभ भारद्वाज जी के पास ये फाइल नहीं पहुंची। और अब जब इलेक्शन कमीशन ने भी परमिशन दे दी है तो एलजी साहब ने ये कमेंट लिख के इस चुनाव को क्यों रोका? कमेंट में कहा जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी से चर्चा नहीं हुई या उनका ओपिनियन नहीं दिया गया या सलाह नहीं दिया गया। जब पहले मनोनीत पार्षद में ये प्रोविजन था कि मुख्यमंत्री जी का ओपिनियन लिया देना चा-, दिया जाना चाहिए था, तब ओपिनियन लिया नहीं, और अब जब चुनाव को रोकने की मंशा है तो चुनावों को पोस्टपोन कर दिया गया। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की मंशा है, तानाशाही की सरकार है और एक दलित समाज का इस बार जो थर्ड टर्म होता है वो दलित समाज से मेयर बनना चाहिए। कहीं ना कहीं दलित समाज को प्रताड़ित किया जा रहा है, दलित समाज के मेयर को उभर के दिल्ली की जनता में दलित समाज की आवाज को रोका जा रहा है। और अब भारतीय जनता पार्टी की मंशा ये है कि लोकसभा चुनाव जो है वो बिल्कुल सर पर है। वो चाहते ही नहीं कि लोकसभा चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी का मेयर बने, क्योंकि उनको एक डर है, एक भय है कि कहीं ना कहीं जो उनका वोट बैंक पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा।
लेकिन पिछले कुछ समय से दिल्ली में एक प्रथा सी बन गई है कि ना मेयर का चुनाव समय से होता है, ना स्टैंडिंग कमेटी फॉर्म हो पाती है। लोग ये पूछ रहे हैं कि उनके काम कैसे होंगे, जो काम अटके हुए हैं वो काम कैसे हो पाएंगे और आगे का कैसा होगा।
देखिए, सबसे पहले जब फर्स्ट टर्म में मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव हुआ, उनकी जो पीठासीन अधिकारी सत्या शर्मा जी ने कहा कि जो मनोनीत पार्षद हैं वो, वो चुनाव में वोट डालेंगे और जो हक उनको नहीं दिया जाता। नंबर टू, फिर स्टैंडिंग कमेटी का गठन भी इसलिए रुक, रुका। हमने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है और जुडिशरी सिस्टम से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि जल्द से जल्द इस पे वर्डिक्ट दें ताकि हम स्टैंडिंग कमेटी बना सकें। और अब फिर से मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव रोकना, तो इसका जिम्मेदार कौन है? सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी। दिल्ली की जनता का अगर कोई काम रुक रहा है नगर निगम का, उसकी जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से पंद्रह साल का नगर निगम का शासन गया है। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की बौखलाहट है। दिल्ली सरकार में भी आम आदमी पार्टी के काम रोके जाते हैं, नगर निगम में भी आम आदमी पार्टी को रोके जाता है काम, कामों को।
अब मुख्यमंत्री जी को भी गिरफ्तार कर लिया ताकि लोकसभा के चुनाव का जो प्रचार है मुख्यमंत्री जी नहीं कर पाए। अब दिल्ली नहीं, पूरे देश की जनता, जो भारतीय जनता पार्टी की जो मंशा है, वो जान चुकी है कि किस प्रकार से संविधान और लोकतंत्र को खत्म किया जा रहा है।
तो कोर्ट जाने की तैयारी है अब आप?
बिल्कुल, हम इस पर लीगल ओपिनियन लेंगे और साथ ही अधिकारियों से भी बैठक करेंगे और अगर जरूरत पड़ी तो हम कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाएंगे। धन्यवाद।
बातचीत के लिए तो शैली ओबराय मेयर जो सीधे तौर पर ये कह रही हैं कि ज़रूरत पड़ेगी तो कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटाएंगे, लीगल ओपिनियन लेंगे, लेकिन सीधे तौर पर मेयर और डिप्टी मेयर जो अभी हैं वो आगे फिलहाल कंटिन्यू करेंगे जब तक नया मेयर नहीं चुना जाता।